बहुत ज्यादा गर्मी अगर पड़े तो क्या वो भी नुकसान है? ऐसे तो सभी जानते हैं कि ज्यादा गर्मी कर रहे मतलब ज्यादा गर्मी अगर पड़े तो बहुत ही ज्यादा जो है माइंडली जो है परेशान हो जाएगा इंसान। लेकिन my dear friends, आप जान लो बहुत ज्यादा गर्मी पड़ने से भी इंसानी मस्तिष्क जो होता है वो उसका जो न्यूरॉन सिस्टम होता है धीरे धीरे सिकुड़ने लगता है। जी हाँ, यानी कि ज्यादा गर्मी में दिमाग की सुरक्षा परत जो है वो टूटने लगती है। विशेषज्ञों का कहना है कि शरीर के तापमान को नियंत्रित रखने और पसीना निकालकर शरीर को ठंडा करने में दिमाग की बहुत बड़ी अहम भूमिका होती है। जी बिल्कुल, डिस्कवर मैगजीन की रिपोर्ट के मुताबिक तापमान अगर बहुत ही ज्यादा बढ़ने लगे तो उस वक्त my dear friends दिमाग के चारों ओर मौजूद जो सुरक्षा परत जो होता है वो ब्लड ब्रेन, ठीक है, ब्लड ब्रेन बैरियर जो होता है वो टूटना शुरू कर देता है। इस बात को समझो आप, ठीक है। इससे दिमाग में प्रोटीन और आयरन जैसे पदार्थ जो है धीरे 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 इकट्ठा होने लगते हैं और फिर दिमाग में सूजन शुरू हो जाता है। समझ में आ रही है? इसी टॉपिक पर आज का हमारा वीडियोस है। नमस्कार, मैं डॉक्टर परवेज आलम। जिसने अब तक मेरे जो जो भी दर्शक मेरे वीडियोस पर आज नए हो, सबसे पहले तो मैं ये कहूंगा कि मेरे चैनल Gh Care को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन का बटन दबा देना ताकि वीडियोस का नोटिफिकेशन my dear friends सबसे पहले आपको मिलेगा, ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जी हाँ, नतीजतन क्या होगा, दिमाग सामान्य तरीके से काम करने में बहुत ही ज्यादा मतलब कम करेगा और संघर्ष उसको ज्यादा करना पड़ेगा। इससे दिमाग में अतिरिक्त प्रोटीन भी जमा होने लग जाएगा, आयरन जमा होने लग जाएगा एक ही साइड में। इस वजह से दिमाग में कोशिकाएं जो है वो जो सेल्स होती है वो धीरे धीरे मरनी शुरू हो जाएगी। अगर ऐसा हुआ तो ये आपकी सेहत के लिए बहुत ही खतरनाक साबित होने वाला है। जी हां, तो my dear friends, मैं कह रहा था कि तापमान संतुलन बिगड़ने से दिमाग पर भी क्या असर होता है, यही तो जानना है। बढ़ते हुए तापमान से निपटने और खुद को ठंडा रखने के लिए शरीर से पानी यानी कि पसीना निकलता है, निकालना भी जरूरी है। ज्यादा तापमान में शरीर ज्यादा पसीना निकालेगा और पानी की कमी आपके बॉडी में होती जाएगी, इससे शरीर का तापमान संतुलन बिगड़ सकता है। अब ऐसे में अगर आप सामान्य से ज्यादा पानी नहीं पीते हो तो फिर दिमाग पर असर पड़ना शुरू हो जाएगा। जी, तो फिर क्या होगा, शरीर में पानी की कमी हो जाएगी। यूरोप, अमेरिका और एशिया के चीन में, एशिया और चीन में बहुत ही ज्यादा गर्मी पड़ने के कारण लोगों को चेतावनी भी जारी किया गया है। लोगों को हर संभव तरीके से हर मुसीबत के लिए तैयार रहने को कह दिया गया है। जी हाँ, सबसे पहले समझते हैं कि बढ़ता हुआ जो तापमान होता है हमारे लिए कम मुसीबत बनना शुरू हो जाता है। My dear friends, विशेषज्ञों के मुताबिक जब हमारा शरीर, जब हमारा बॉडी जो है वो मतलब तमाम कोशिशों के बाद भी खुद को ठंडा रखने के लिए संघर्ष करने लगता है तो ज्यादा गर्मी तनाव का कारण बनने लगता है। ऐसा होने पर हमें कई तरह की स्वास्थ्य समस्याएं होनी शुरू हो जाती है। ठीक है my dear friends, कई बार भीषण गर्मी पड़ने पर जो है इंसान का दिमाग जो है वो काम करना धीरे-धीरे बंद कर देता है। दिमाग के काम करने की क्षमता पर काफी बुरा जो है असर पड़ता है। कई रिपोर्ट्स में यह भी कहा गया है कि ज्यादा गर्मी में जब हमारी जो है जो त्वचा होती है, त्वचा का सूरज से आने वाली जो अल्ट्रा वायलेट रेज है उनके ज्यादा से ज्यादा संपर्क होता है तो सनबर्न की समस्या होने लगती है। अगर ऐसा बार-बार हो तो स्किन कैंसर की आशंका बढ़ती चली जाएगी। जी हां, बहुत ज्यादा गर्मी में बार-बार अगर सनबर्न होने पर डीएनए की क्षति हो, होती है उस वक्त, फिर उनके बाद कोशिकाएं जो है वो अनियंत्रित होने लगती है, इससे कैंसर की आशंका जो है बढ़ती चली जाती है। ज्यादा गर्मी में श्वसन तंत्र में जुड़ी कई तरह की समस्याएं भी पैदा हो जाती है। दरअसल my dear friends, ज्यादा गर्म मौसम के कारण वातावरण में मौजूद हवा की गुणवत्ता पर भी बुरा असर पड़ता है। दरअसल ग्राउंड लेवल ओजोन जो होता है वो ज्यादा गर्मी में फेफड़ों के काम करने की क्षमता पर बुरा असर डालती है। इससे अस्थमा जैसे रोगों को बढ़ावा मिलता है। आपको बता दें कि ग्राउंड लेवल ओजोन परत जो होती है सूरज की रोशनी पर प्रतिक्रिया करने वाले प्रदूषकों से बनने वाली हानिकारक गैसें भी बनती जाती हैं। जी हां, फिर उसके बाद जो हमारा ओजोन परत है, जो ओजोन मंडल है, वो धीरे-धीरे डिस्ट्रॉय होता चला जाता है सूरज की डायरेक्ट यूवी किरणों से। जी हां my dear friends, doctors के मुताबिक ज्यादा गर्मी बढ़ने के कारण हमारी जो रक्त वाहिकाएं होती है वो धीरे-धीरे फैलती चली जाती है। इससे लो ब्लड प्रेशर की समस्या भी पैदा हो सकती है। यानी कि लो ब्लड प्रेशर की स्थिति में आपको चक्कर तक आ सकता है, तबीयत घबराने लगती है, यहां तक कि आप मूर्छित हो जाते हो, बेहोश भी हो जाते हो। ब्लड प्रेशर कम होने की स्थिति में आपके हृदय पर ज्यादा भार पड़ता है, क्योंकि उससे भी हर धड़कन ज्यादा ब्लड पंप करके इसकी भरपाई करनी पड़ती है।
ऐसे में आपकी हार्ट बीट भी बढ़ सकती है, यह भी घबराहट का कारण बन सकता है। जी हाँ माय डियर फ्रेंड्स, आप ये बात जान लो कि बहुत ज्यादा गर्मी के कारण हर साल सैकड़ों लोगों की मौत होने की जानकारी भी सामने आती है। दरअसल बहुत ज्यादा गर्मी में हीट स्ट्रोक का खतरा बढ़ जाता है, जो डिहाइड्रेशन या हीट स्ट्रोक होने पर हमारे बॉडी का तापमान 103 डिग्री फ़ारेनहाइट से ऊपर चला जाता है। हमारी नब्ज काफी तेज हो जाती है। यही नहीं, त्वचा पर लाल चकत्ते पड़ने लगते हैं, सिर में दर्द, भ्रम की स्थिति बनने लगती है और अपने आप में खींच पड़ने लगती है। इसके अलावा हीट स्ट्रोक का शिकार होने पर बोलने में भी परेशानी होना शुरू हो जाता है। बेहोशी, ज्यादा पसीना और मांसपेशियों में खिंचाव की परेशानी तक आपको हो सकती है। माय डियर फ्रेंड्स, इसीलिए कम से कम उस स्थिति और परिस्थिति में हमें बॉडी को हाइड्रेट रखने की जरूरत है, तो उस कंडीशंस में हमें ज्यादा से ज्यादा पानी पीना है। अभी जैसा कि आप देख रहे हो मौसम में बहुत ही ज्यादा गर्मी है, उष्णता भरी गर्मी है। इस कंडीशंस में हम अपने बॉडी को, हम अपने शरीर को ज्यादा से ज्यादा नमीयुक्त रखने के लिए पानी कहीं पहले से ज्यादा पीने की आवश्यकता है। जी हां, ये नहीं कि प्यास लगे तो ही पानी पीना। माय डियर फ्रेंड्स, पानी हर घंटे कोशिश करो कि मेरे को कम से कम पानी पीते रहना है, एक गिलास से दो गिलास, दो गिलास से कम से कम डेढ़ गिलास हर घंटे। अगर माय डियर फ्रेंड्स एक घंटे एक गिलास भी अगर पानी पीते हो तो आप काउंट कर लो कि आपका जो है शाम तक जो है अगर आठ घंटे का समय है तो कम से कम अगर एक गिलास करके प्रति घंटे आप पानी पीते हो तो आठ गिलास पानी होता है। और आठ गिलास पानी का मतलब है आप दिन और रात नहीं, सिर्फ दिन दिन में आप आठ गिलास पानी पी रहे हो। अगर आठ गिलास का मतलब है कम से कम आप चार लीटर पानी हो गया। फिर उसके बाद आपका दिन आता है, फिर रात का समय, फिर रात में भी आठ गिलास अगर हो गया तो तो आप देख लो चार लीटर और चार लीटर, कम से कम आठ लीटर का पानी आप पीते हो चौबीस घंटे में। माय डियर फ्रेंड्स, इससे आपकी जो त्वचा है उसमें किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होने वाला है। आपका दिमाग आपका संतुलन में रहेगा, आपके संतुलन में रहेगा, क्योंकि दिमाग जो है बॉडी का वो पार्ट्स होता है जो कि हेड ऑफ कंट्रोल होता है। अगर यही हमारा हेड ऑफ कंट्रोल असंतुलित हो जाए, ड्राइवर के कंट्रोल में ना रहे, उस कंडीशंस में हमारा बॉडी का क्या हाल होगा, हमारी जो ये बॉडी है, हमारा जो मशीन है, उसका क्या हाल होगा। आई थिंक आई होप दोस्तों वीडियोस अगर आपको अच्छा लगता है तो ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करो ताकि वो लोग भी हमारे इस वीडियोस को देखते हुए लाभ उठा सके। तब तक हमारे वीडियोस पर बने रहो और देखते रहो। जय हिंद, जय भारत।